जब पार्ड जो पार्लेमेंट्री कर्स्चुनसी था वो हट गया मुझे कितना दुख हुआ थे और उसके बाद से हमने फैसला ले लिया कि चलो पार्लेमेंट का कभी चुनाओं नहीं लड़ेगे बिहार के मुख्यमंत्री चुनाओं क्यों नहीं लड़ते सवाल का जवाब लगातार विपक्षी दरों के तरफ से तलाशा जाता है और पूछा भी जाता है लेकिन आज सवाल का जवाब खुद मुख्यमंत्र नितीश कुमार नी दे दिया है कि आखर क्यों नहीं मुख्यमंत्र नितीश कुमार वदान सवाद चुनाओं में सामने आते हैं हिम्मत है तो चुनाओं लड़कर दिखाए इस सवाल का जवाब मुख्यमंत्र नितीश कुमार ने क्या दिया है आप खुद सुनिए आप सबको मालूम है कि बाड़ से हमारा क्या संबंध है अभी आप सब लोग बोल रहे थे से हमको उसको दोराना नहीं है आज तो लरन जी बता रहे थे कि हमको कितना दूख हुआ जब बाड़ जो पार्लेमेंट्री कर्स्ट्यूंसी था वो हट गया मुझे कितना दूख हुआ थे और उसके बाद से हमने फैसला ले लिया कि चलो पार्लेमेंट का कभी चुनाओं नहीं लड़ेगे आप यह जान लिजे कि हमारा बाड़ से क्या लगाओ रहा है और उसके लिए क्या करते रहे हैं इस सब को मालूँ अब उस समय जो कितना हम घुमते रहते थे हम केंदर में अगर मंत्री भी थे सर्देय अर्तल जी की सरकार में तो भी हम आही जाते थे और कभी यहाँ कभी वहाँ कौन ऐसा मौसम है जिसमें हम नहीं घुमते थे जाड़ा हो, गर्मी हो, बरसात हो, सब समय किसी ने किसी प्रकार से घूमना और पूरा का पूरा तो मेरा प्रती दिन टाल का उधारन है तो बारह किलोमीटर प्रती दिन की यात्रा होती थी जब हम घूमते रहते तो हम इसाब भूलते हैं और बाद में देखिए लोगों को पूरा भरुसा था और अब देखिए चलने में किसी को दिक्कत होती है किस तरह से कितनी सडके बन गई कितना पूल बन गया और टाल एरिया के विकास के लिए भी सबसे पहले हमने जो जब हम हरनौत के विधायक थे तभी हमने जो सुरू किया था अंदोलन और कितनी बड़ी संख्या में हर जगा मिटिंग और अंतर में पटना ला करके हम लोगों ने जुलूस निकाला था प्रदर्संग किया था ये सब काम हम लोग किये और जब केंद्र पे रहने का मौका मिला तो टाल के समस्या के लिए वहां से समाधान के लिए हमने सुरूबात कराई और बाद में तो यहां पर जब मान्य ललन जी मंत्री थे तो ये भी इस एरिया को जानते हैं अच्छी तरह और उससे संबंध है इनका तो सब मिला करके टाल एरिया के विकास के लिए जो योजना बनी और उस पर काम करना प्रारंब कर दिया तो ये सब तो होता ही रहा और हर प्रकार से विकास के लिए जो भी काम हम लोगों को करना था जो सब को मालूम है बिजली के लिए क्या किया गया सब बताईए जब हमको लोगों ने MP बना दिया था तो हमको तो लगा कि फ़ए कुछ ने कुछ तो करना है जब हम के अंदर में थे तो उसी को सोच करके ये सब काम हम लोगों ने करवाया आप देखिए जो कुछ भी हो रहा तो ये सब काम तो हुआ लेकिन जब उसके बाद हम एक बार ठीक कहे आज बिलकुल पुरानी चीज को याद बना दिये ग्यानुजी जब हम जान बुछ करके म पहले से तो कुछ रहना चीए न तो उसी समय हमने कहा कि भाई यहाँ पर तो कुछ इंतजामी नहीं है हम लोग तो घूंते रहते थे अपना मीटिंग करते थे लेकिन अब जब पूरे बिहार के लिए कई जगहों पर काम कर रहा है तो फिर बार में इसको देख करके तो इस के बाद जो कुछ भी हम लोगों ने वहाँ पर देख करके यह सब किया कि भाई यह जो कुछ भी यहाँ पर काम हो रहा है यह डाकबंगला जो बना हुआ है यह इतना कमजोर और भी बता रहे थे सब लोग बोल रहे थे यहाँ पर सभी साथियों ने बता दिया और ललन जी तो बता ही रहे कि कैसा बुरा हाल रहता था तो वही जो अभी ग्यानू जी बताए हम आ करके देख करके रात हो गया था लेकिन उस समय के डीम वगरा सब थे हमने कहा कि भाई यहां पर बनाना है दो बिल्डिंग अलग-अलग हम लोगों ने देख करके वही तैक कर दिया था क और उसके बाद वही जो आप लोगों ने कहा कि मुख्यमंत्री छेत्र विकास योजना और उसके अंतरगत जो कुछ भी मैं इसके लिए धन्यवाद देता हूं और बढ़ाई देता हूं भारती रामचंदर भारती जी को अभी बिना मतलब का लंबा बोल रहे है तरी सब कुछ बोलने वाली बात है क्या जुरुत है जिला परिशत परित्रा जादा अरी सब तो लगा थोड़ा समय तो ल